नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करेंगे Neosporin Antibiotic Ointment के बारे में। इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देंगे Neosporin के बारे में। तो फ्रेंड्स आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों ये Neosporin Antibiotic Ointment है, इसको skin और ophthalmic यूज में लाया जाता है। दोस्तों नियोमाइसिन इसका साल्ट है, उसके बाद Polymyxin B और Bacitracin Zinc है। ये तीन टाइप के इसमें एंटीबायोटिक है। तो इसको यूज कैसे करना है दोस्तों, आप देख ही रहे हैं, ये है Neosporin जो कि पाँच ग्राम का है। तो इस एडमिट का यूज कहाँ किया जाता है, जैसे कि हमारे आइज में कभी इरिटेशन होती है, रेडनेस या फिर आइज में इन्फेक्शन हो गया है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया है या फिर इचिंग हो रही है, इस सभी प्रॉब्लम के लिए इस एडमिट का यूज किया जाता है। इस एडमिट को यूज कैसे करना है, जैसे आप इस एडमिट को लेते हो इंडेक्स फिंगर पर उसको अप्लाई करके वहाँ पर जो एरिया है जहाँ पर आपको इरिटेशन होती है आप वहाँ पर इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के बाद आपको कुछ टाइम के लिए वेट करना होता है। तो इसको अप्लाई करने से आपको डर लगता है कि कहीं कोई जलन होगी आँख में, फिर कुछ और इचिंग होगी, तो वैसे कुछ डरने की कोई बात नहीं है। इन केस इचिंग ज़्यादा हो जाती है इस एडमिट को यूज करने से तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, फिर इसके बाद दोबारा यूज करें। उससे पहले आपको यूज नहीं करना है। यूज करने से पहले अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिले, फिर यूज करें। ये जो बेसिकली एडमिट है इसको ज़्यादा ophthalmic यूज में लाया जाता है और skin इन्फेक्शन में, जैसे कि नोज के skin पर इन्फेक्शन है थोड़ा सा या फिर कोई पिंपल है, वहाँ पर भी इसको अप्लाई किया जाता है। तो ये जो एडमिट है इसका प्राइस है उनचास रुपया पचास पैसा, यानी लगभग पचास रुपया में ये एडमिट आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएगी। इस एडमिट का जो पैकिंग है वो कुछ खास नहीं है, लेकिन इसका जो काम है उसका रिव्यूज काफ़ी अच्छी है। अगर आप इस एडमिट को गूगल पर सर्च कीजिएगा तो इसका रिव्यूज काफ़ी अच्छी है और इसका काम भी काफ़ी अच्छी है। अगर हम इस एडमिट को ओपन करते हैं तो इसका कैप खोलने के बाद इसमें से डायरेक्टली बाहर आने लगता है। इसको हम पुश भी नहीं करेंगे तो भी इसका एडमिट डायरेक्टली बाहर निकलने लगती है। तो इस तरीके से इस एडमिट का यूज किया जाता है। और जब आप इस एडमिट का यूज करेंगे तो उसके बाद अच्छे से हाथ को धो लें धो लेना है और धोने के बाद कहीं बॉडी में टच करना है, उससे पहले नहीं करना है। और आप इस कवर पर देख रहे होंगे ये जो लाल कलर किया गया है और इस पर कुछ लिखा गया है, तो इसका ये मतलब है ये एडमिट डॉक्टर के लिखे गए पर्चे पर मिलने वाली दवा है। अब हम बात करते हैं इस एडमिट का साइड इफ़ेक्ट क्या है। इसका साइड इफ़ेक्ट है बहरापन, कान की क्षति, एलर्जी, दस्त, त्वचा पर चकत्ते, बुखार, मतली या उल्टी, लाल चकत्ते, धुंधली दृष्टि, ये सभी इस एडमिट का साइड इफ़ेक्ट है। अगर आपको इस सभी साइड इफ़ेक्ट में से किसी भी साइड इफ़ेक्ट का पता चलता है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से तुरंत मिले। तो फ्रेंड्स, आपको इस एडमिट के बारे में और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आशा करता हूं कि मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और सबसे ख़ास बात, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि हेल्थ से जुड़ी हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में।